दोस्तों नमस्कार, जैसा कि आपको पता ही है कि एक शिक्षक बनने के लिए आपको बीएड और डीएड दोनों में से एक कोई डिग्री लेना अनिवार्य है, परंतु हाल ही में केंद्र सरकार ने एक योजना बनाई है जिसके तहत अब स्कूली शिक्षक बनने के लिए आपको डीएड बीएड करना अनिवार्य नहीं है और इसके स्थान पर इंटीग्रेटेड कोर्स लागू करेगी सरकार, जिसके तहत जो आगे डीएड और बीएड कॉलेज हैं उनके खत बंद होने का खतरा जो है सामने मंडरा रहा है। तो क्या सभी डीएड और बीएड कॉलेज अब बंद हो जाएँगे? क्या डीएड और बीएड अब पूर्णतः बंद हो जाएँगे और इसके स्थान पर इंटीग्रेटेड कोर्स लागू हो जाएगा? देखिए पूरी खबर इस रिपोर्ट में। इसमें देख सकते हैं कि डीएड बीएड बंद करने की तैयारी, अब बारहवीं के बाद इंटीग्रेटेड कोर्स कर बन सकेंगे शिक्षक। स्कूली शिक्षक बनने के लिए बीएड और डीएड कोर्स कराने वाले कॉलेज संकट में हैं। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई ने इन कोर्स की जगह अब इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम यानी आईटीईपी शुरू किया है। इसके प्रदेश में लागू होने के बाद डीएड बीएड जैसे कोर्स की ज़रूरत नहीं होगी। वहीं इसकी दूसरी खास बात यह है कि इंटीग्रेटेड कोर्स में प्रवेश लेने के लिए अब ग्रेजुएशन नहीं बल्कि सीधे बारहवीं पास होने के बाद ही इसमें दाखिला मिल जाएगा। इससे जहां युवाओं को लाभ होगा तो वहीं कॉलेजों का फर्जीवाड़ा भी खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि जब डीएड बीएड कॉलेज बंद हो जाएंगे तो फिर जो नया कोर्स इंटीग्रेटेड कोर्स आया है उसको कौन कराएगा। तो इसमें आप राइट साइड में देख सकते हैं कि इसमें डीएड का तो कोई जिक्र नहीं है, लेकिन ऐसे जो कॉलेज हैं जो बीएड जो कोर्स है वो कराते हैं तो उन्हीं बीएड कॉलेजों को मिलेगा अवसर। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि अब इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम शुरू होने से बीएड कॉलेजों का को फटका नहीं लगे, इसलिए सरकार उन्हें यह कोर्स कराने की पात्रता देगी। यानी ये कॉलेज बारहवीं के पास विद्यार्थियों को एडमिशन दे सकेंगे। हालांकि अधिकतम संख्या 50 रहेगी। आईटीईपी कोर्स के लिए कॉलेजों से आवेदन बुलाने शुरू कर दिए गए हैं, जिससे बीएड कॉलेज बंद होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि इस कोर्स में सीमित संख्या में स्टूडेंट होने के साथ ही फीस भी मात्र 10 से बारह हज़ार रुपये ही होगी, जबकि अभी पचास हज़ार से लेकर पचहत्तर हज़ार रुपये तक की फ़ीस इनसे ली जाती थी बीएड कोर्स के लिए। एनसीटीईपी की ओर से जारी अधिसूचना के अनुसार बीएड एमएड वाले संस्थान को इस कोर्स के लिए 500 वर्ग मीटर भूमि और 400 वर्ग मीटर की बिल्डिंग तैयार करनी होगी। तो दोस्तों एक तरफ तो जो अभ्यर्थी हैं डीएड बीएड करने वाले, उनके लिए खुशखबरी है कि अब जो कोर्स आपका हो रहा है वो मात्र पाँच से दस हज़ार या पंद्रह हज़ार के बीच में ही यह कोर्स हो जाएगा और आपको सीधे ही बारहवीं के बाद से इसमें दाखिला भी मिल जाएगा। इसमें आप मध्य में देख सकते हैं, केंद्र सरकार की योजना के अनुसार वर्ष 2019 में ही डीएड और बीएड कोर्स कराने वाले सभी कॉलेज बंद हो सकते हैं। इनमें अब कोई नए एडमिशन नहीं होंगे। सागर संभाग में ही मान्यता प्राप्त 80 डीएड कॉलेज हैं जिनमें 4000 सीटें हैं। तो वहीं इसी तरह संभाग में 70 बीएड कॉलेज हैं जिनमें 7000 सीटें हैं। दो साल के कोर्स पर एक स्टूडेंट को लगभग पचास हज़ार रुपये खर्च करना पड़ता है। कॉलेजों की कमाई देखें तो उन्हें हर साल लगभग नौ हज़ार सीटों पर लगभग साढ़े चार अरब जो रुपए हैं की आय होती है। इनमें अधिकांश कॉलेज तो नेताओं के ही हैं। शिक्षक बनने के लिए इन कोर्स में एडमिशन लेने वाले ज़्यादातर विद्यार्थी प्राइवेट नौकरी करते हैं। नियमानुसार इनमें 75 प्रतिशत अटेंडेंस अनिवार्य होती है, लेकिन कई कॉलेजों में डिग्री लेने वाले विद्यार्थी साल में चार दिन भी उपस्थित नहीं हो पाते हैं। तो यह केंद्र सरकार योजना बना रही है और इसमें तो बताया है कि 2019 के लिए जो एडमिशन है वो इंटीग्रेटेड कोर्स के लेने भी प्रारंभ कर दिए गए हैं। तो क्या सच में जो देश के या प्रदेश के डीएड बीएड कॉलेज हैं अब उनकी संख्या कम हो जाएगी या पूरी तरीके से बंद हो जाएगी, यह तो आगामी 2019 में ही पता चलेगा कि जब डीएड बीएड कोर्स बंद हो जाएंगे और इसकी जगह इंटीग्रेटेड कोर्स जो है कोर्स में शामिल कर दिए जाएंगे। तो यह खबर बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप अपने ज़रूरतमंद साथियों तक यह खबर ज़रूर पहुंचाएं। धन्यवाद।